नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा हम सीखेंगे कि किस प्रकार से हम sanitizer tunnel बनाएंगे। दोस्तों देखिए, यदि हमें हमारे घर पर sanitizer tunnel बनाना है तो सबसे पहले तो हमें चाहिए फ्रेम, जिसके अंदर में हम सभी इक्विपमेंट को कनेक्ट करेंगे। दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको एक मॉडल दिखाया हूँ, इस प्रकार से आप sanitizer tunnel को बना सकते हैं, फ्रेम को लगा के वहाँ पे सैनिटाइजिंग प्रोसेस को कर सकते हैं। दोस्तों जो हम सैनिटाइजिंग tunnel बनाएंगे वो कैसे काम करेगा एक बार समझ लेते हैं, उसके बाद हम sanitizing tunnel बनाना सीखेंगे। देखिए दोस्तों, ये जो हमारा sanitizing tunnel है, इसके सामने यदि कोई व्यक्ति आता है तो तुरंत ही हमारा जो sanitizer है वो स्टार्ट हो जाना चाहिए, यानी कि स्प्रे होना स्टार्ट हो जाना चाहिए। दोस्तों जो व्यक्ति होगा वो इस sanitizer tunnel के बीच में जाके सैनिटाइज होगा और सैनिटाइज होने के बाद वो यहाँ से बाहर निकल जाएगा। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो sanitizer स्प्रे होगा वो कुछ समय के लिए स्प्रे होगा, यानी कि यहाँ पे जो हमारा sanitizer स्प्रे होगा उसके लिए हम कुछ टाइम डिसाइड करेंगे, यानी कि 15 सेकेंड 20 सेकेंड के लिए हम स्प्रे को केवल चलाएंगे और 15 सेकेंड बाद जो हमारा स्प्रे होगा वो बंद हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार का जो हमारा sanitizing tunnel है उसको बनाने के लिए हमें क्या-क्या इक्विपमेंट लगेगा उसके बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे सबसे पहले हमें चाहिए एक टैंक। ये जो हमारा टैंक होगा उसके अंदर हम sanitizer को रखेंगे। दोस्तों चलिए अब हम जान लेते हैं कि हमारा जो sanitizing tunnel है उसको बनाने के लिए इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट क्या-क्या कनेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें चाहिए एक मोटर। उसके बाद में यहाँ पर हम एक कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल करेंगे जिसके द्वारा हम मोटर को स्टार्ट और स्टॉप करेंगे। उसके बाद में दोस्तों देखिए, ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसको चालू करने के लिए एक सेंसर का उपयोग करेंगे और इस सेंसर का जो टाइम है उसको निर्धारित करने के लिए यहाँ पे हम टाइमर का इस्तेमाल करेंगे। यानी कि यहाँ पे जो हमारा टाइमर है वो ये डिसाइड करेगा कि हमारा जो मोटर है वो कितने टाइम तक चालू रहेगा। उसके बाद ये जो हमारा टाइमर होगा वो मोटर को बंद कर देगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा पहला कंपोनेंट है वो मोटर है और जो हमारा मोटर होगा वो एसी पे काम करेगा, यानी कि एसी पावर सप्लाई पे काम करेगा। उसके बाद में यहाँ पे जो हम कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल करेंगे वो कॉन्टेक्टर 230 वोल्ट पे ऑपरेट होने वाला होगा। जो हमारा सेंसर होगा वो एसी पे काम करने वाला होगा और जो सेंसर का ऑपरेटिंग वोल्टेज है वो 230 वोल्ट है। दोस्तों मार्केट में आपको बहुत सारे टाइप के सेंसर मिल जाएंगे, लेकिन दोस्तों यदि आप sanitizer tunnel बनाना चाहते हैं तो आप वहां पे रेट्रो रिफ्लेक्टिव टाइप सेंसर का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों यदि आप जानना चाहते हैं कि सेंसर क्या होती है, कैसे काम करता है, किस प्रकार से हम उसका वायरिंग करते हैं, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया था। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ पर जाके क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों देखिएगा, जो हमारा सेंसर होगा वो पीएनपी टाइप का होगा। अब दोस्तों आते हैं टाइमर पे। अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो हम टाइमर इस्तेमाल करेंगे वो ऑफ डिले टाइमर होगा और जो टाइमर होगा वो एसी पावर सप्लाई पे काम करेगा। उसके बाद में ये जो हमारा टाइमर होगा उसमें टाइम सेट करने के लिए कम से कम 10 से लेकर 30 सेकंड का टाइम रेंज होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे हम जान लिए कि यदि हमें एसी पावर सप्लाई के द्वारा यदि हमें sanitizing tunnel बनाना है तो वहाँ पे हम किस किस इक्विपमेंट का इस्तेमाल करेंगे। अब दोस्तों हम बात करते हैं यदि आपको डीसी पावर सप्लाई के द्वारा sanitizing tunnel बनाना है तो आप क्या क्या इक्विपमेंट को इस्तेमाल करेंगे।
तो दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा मोटर, रिले, टाइमर और सेंसर। जो हमारा मोटर होगा वो डीसी पावर सप्लाई पे काम करेगा। अब यहाँ पे जो आपका डीसी पावर सप्लाई होगा वो कितने वोल्ट पे होगा वो आपको डिसाइड करना है, जैसे कि 24 वोल्ट, 48 वोल्ट। यहाँ पे आप 24 वोल्ट का मोटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर 48 वोल्ट का मोटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जो मोटर इस्तेमाल करो वो 24 वोल्ट का इस्तेमाल करो। अब यहाँ पे जो आप रिले इस्तेमाल करोगे वो भी 24 वोल्ट पे काम करेगा और इस रिले में एक एनओ, एक एनसी और कॉमन टर्मिनल होना चाहिए। अब यहाँ पे जो हम टाइमर इस्तेमाल करेंगे वो भी ऑफ डिले टाइमर होगा, लेकिन ये जो हमारा टाइमर होगा वो डीसी पावर सप्लाई पे काम करेगा। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो हम सेंसर का इस्तेमाल करेंगे वो डीसी पावर सप्लाई पे काम करेगा। उसके बाद में जो हमारा सेंसर है वो 10 से लेके 35 वोल्ट पे काम करता है। दोस्तों आपको यहाँ पे भी रेट्रो रिफ्लेक्टिव टाइप सेंसर इस्तेमाल करना है और वो जो सेंसर होगा वो पीएनपी टाइप का होगा और उसका एनसी कॉन्टैक्ट हम इस्तेमाल करेंगे। अब दोस्तों देखिएगा, यदि आप यहाँ पे डीसी पे काम करने वाले इक्विपमेंट का इस्तेमाल करेंगे तो आपको यहाँ पे एक एसएमपीएस का भी जरूरत पड़ेगी। एसएमपीएस का फुल फॉर्म होता है स्विच मोड पावर सप्लाई। ये क्या करता है, एसी पावर सप्लाई को डीसी में कन्वर्ट करता है। दोस्तों यहाँ पे जो मैंने आपको कंपोनेंट बताया, यदि आप इस कंपोनेंट के हिसाब से sanitizer tunnel बना रहे हैं तो वहाँ पे जो आपका कॉस्ट प्राइस होगा वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, यानी कि आपको लगभग लगभग आठ नौ हज़ार रुपया लग जाएंगे इस sanitizing tunnel को बनाने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप इस टाइप का sanitizing tunnel नहीं बनाइएगा। दोस्तों यदि आपको लो कॉस्ट में sanitizing tunnel बनाना है तो वहाँ पे आप एक अल्ट्रासोनिक या फिर माइक्रोवेव motion sensor का इस्तेमाल कर लीजिएगा। दोस्तों ये जो हमारा motion sensor होता है वो टाइमर और सेंसर का काम दोनों करेगा, यानी कि यहाँ पे ना तो आपको टाइमर इस्तेमाल करना ना ही एसएमपीएस का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो हमारा motion sensor होता है वो एसी पावर सप्लाई पे काम करता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आपको केवल एक कंपोनेंट से तीन काम हो जाएगा, यानी कि आपका जो सेंसर है वो एसी पावर सप्लाई पे काम कर देगा। दूसरा, यहाँ पे आपको टाइमर का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि इस सेंसर में टाइम सेट करने के लिए ऑलरेडी ऑप्शन रहता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे नोब दिखाया गया है, इन नोब में एक होता है टाइम सेट करने के लिए, यानी कि इसका जो कॉन्टैक्ट है वो कितने टाइम तक चेंज रहेगा। उसके बाद ये सेंसर तो ऑलरेडी है ही। दोस्तों यहाँ पे जो हम इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट इस्तेमाल कर रहे हैं उसके अलावा कुछ और कंपोनेंट का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जैसे कि जो हमारा sanitizing tunnel है उसके अंदर जो sanitizer स्प्रे होगा उसको स्प्रे करने के लिए यहाँ पर हम नोजल का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों जो हम sanitizer tunnel बनाएंगे उसमें हम चार नोजल का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर हम वन बाई फोर इंच का तीन टी टाइप कनेक्टर का इस्तेमाल करेंगे और एक एल टाइप का कनेक्टर इस्तेमाल करेंगे। ये जो हमारा एल टाइप का कनेक्टर होगा वो भी वन बाई फोर इंच का होगा। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों देखिए यहाँ पे हमें वन बाई फोर इंच का आर ओ पाइप का भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। दोस्तों ये जो हमारा पाइप होगा इस पाइप से हम क्या करेंगे, हमारा जो sanitizer है उसको ले जाके इस नोजल तक पहुंचाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा मोटर है, इस मोटर में क्या करना पड़ता है, यहाँ पे हमें एक कनेक्टर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। दोस्तों ये जो हमारा कनेक्टर होगा वहाँ पे हम थ्रेड टाइप का कनेक्टर इस्तेमाल करेंगे, जिसको क्या करेंगे, यहाँ पे हम इस मोटर में फिट करके ये जो हमारा पाइप होगा उसको यहाँ पे कनेक्ट करके इस्तेमाल कर सकें। दोस्तों sanitizing tunnel के लिए जो हम मोटर का इस्तेमाल करेंगे वो एक एच पी का इस्तेमाल करिएगा। हाफ एच पी का मोटर भी काम आ जाएगा, लेकिन आपका जो स्प्रे है वो अच्छे से बने उसके लिए आप एक एच पी का मोटर इस्तेमाल करिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा sanitizing tunnel है, इसमें हम क्या करेंगे, जो हमारा नोजल है उसको यहाँ पे बीच में कनेक्ट करेंगे, यानी कि एक नोजल को यहाँ पे कनेक्ट करेंगे, दूसरे नोजल को यहाँ पे, तीसरे नोजल को यहाँ पे, और जो हमारा चौथा नोजल है उसको यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब ये जो नोजल होगा वो बीच वाले पाइप पे कनेक्ट करेंगे। अब दोस्तों देखिएगा, जो हमारा सेंसर है उसको हम क्या करेंगे, ये जो हमारा sanitizing tunnel है उसके बाहर में यानी कि यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे, जिससे क्या होगा, यदि कोई व्यक्ति इसके सामने आता है तो तुरंत ही हमारा जो मोटर है वो स्टार्ट हो जाए। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो हमारा sanitizer होगा वो इस ड्रम में होगा। अब इस ड्रम से हम क्या करेंगे, एक पाइप को कनेक्ट करके हमारा जो मोटर है उसमें लेके जाएंगे। दोस्तों ये जो हमारा मोटर है, मोटर का जो डिस्चार्ज वाले पाइप है वहाँ से पाइप को कनेक्ट करके ले जाएंगे, और जो हमारा नोजल है उसको हम क्या करेंगे, कनेक्टर के मदद से इसके साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि पाइप के साथ कनेक्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए अब अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि जो हमारा मोटर है उसको स्टार्ट और स्टॉप किस प्रकार से करेंगे। तो दोस्तों देखिएगा, ये हमारा मोटर है, इस मोटर को हमें चालू और बंद करने के लिए यहाँ पे हम कॉन्टैक्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसका पावर वायरिंग सीख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो मोटर आप इस्तेमाल करोगे वो थ्री फेज़ का या फिर सिंगल फेज़ का हो सकता है। यहाँ पे मैं आपको सिंगल फेज़ पावर सप्लाई के द्वारा बता देता हूँ। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमारा फेज सप्लाई है उसको ले जाके हमारा जो कॉन्टेक्टर है उसके एल वन वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, यानी कि यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, एक बार कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा मोटर है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे। इसी प्रकार से जो हमारा न्यूट्रल पावर सप्लाई है उसका भी कनेक्शन कर देंगे, यानी कि हमारा जो कॉन्टेक्टर है उसको न्यूट्रल पावर सप्लाई दे दिए और इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा मोटर है उसके टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, जिससे क्या होगा, हमारा जो मोटर है उसको फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई मिल जाएगा। अब यदि हमारा जो कॉन्टेक्टर है वो स्टार्ट होता है तो हमारा मोटर रन करने लगेगा। अब ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसको चालू करने के लिए यहाँ पे हम सेंसर का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों ये जो हमारा सेंसर है वो माइक्रोवेव motion sensor है, यानी कि यदि किसी प्रकार का मोशन होता है उसके सामने में तो वो उसको सेंस करेगा और सेंस करने के बाद आउटपुट कमांड को जनरेट करेगा। आउटपुट कमांड को हम क्या करेंगे, इस कॉन्टेक्टर को चालू करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे जो हमारा सेंसर है इसको पावर सप्लाई देने के लिए हम एक एमसीबी का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों ये जो हमारा सेंसर है इसको सबसे पहले हम न्यूट्रल सप्लाई के साथ कनेक्शन कर देते हैं। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा न्यूट्रल पावर सप्लाई है उसको ले जाके हमारा जो एमसीबी है उसको इनपुट पावर सप्लाई दे देंगे। अब ये जो हमारा एमसीबी है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको क्या करेंगे, ये जो हमारा सेंसर है इसका जो एन लिखा हुआ टर्मिनल है उसमें कनेक्शन कर देंगे। अब दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा एमसीबी है इसके दूसरे टर्मिनल पे हम फेज सप्लाई को कनेक्ट कर देंगे।
अब ये जो हमारा सेंसर है इसके एल वाले टर्मिनल पे हम फेज सप्लाई को कनेक्ट कर देंगे, यानी कि तीसरे वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करेंगे। अब दोस्तों एक चीज़ देखिएगा, ये जो बीच वाले टर्मिनल है इस बीच वाले टर्मिनल से हमें आउटपुट पावर सप्लाई मिलता है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको क्या करेंगे, हमारा जो कॉन्टेक्टर है उसके ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, जिससे क्या होगा, यदि यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होता है तो हमारा जो कॉन्टेक्टर है वो ऑन हो जाएगी। अब इस कॉन्टेक्टर को न्यूट्रल पावर सप्लाई भी चाहिए, तो न्यूट्रल पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसके ए टू टर्मिनल पे कनेक्शन कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे यदि आप इस प्रकार से कनेक्शन करते हैं तो जैसे ही ये जो हमारा सेंसर है उसके सामने कोई व्यक्ति आता है तो जो हमारा सेंसर है वो आउटपुट कमांड जनरेट करेगा और आउटपुट कमांड जनरेट करने के बाद हमारा जो कॉन्टेक्टर है वो ऑन हो जाएगी। दोस्तों ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसको ऑन करके रखने के लिए इस सेंसर में एक टाइम सेट करने वाली नोब होती है, उस नोब के द्वारा हम टाइम को सेट कर सकते हैं कि कितने टाइम तक हमें इस कॉन्टेक्टर को ऑन करके रखना है। जितना टाइम हम सेट करेंगे उतने टाइम ही हमारा कॉन्टेक्टर ऑन रहेगा। आई होप कि दोस्तों आप यहाँ पे समझ गए होंगे कि यदि आपको sanitizing tunnel बनाना है तो आप किस प्रकार से बनाओगे। तो दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।